यह video digital assessment typing test की प्रक्रिया पर प्रकाश डालता है। नोट, यहाँ पर दिखाई जा रही स्क्रीन इमेज सिर्फ समझाने के लिए दर्शाई गई है। वास्तविक स्क्रीन इमेज इससे अलग हो सकती है। टाइपिंग टेस्ट के माध्यम से परीक्षार्थियों की एक्यूरेसी को चेक किया जाता है। टाइपिंग स्किल्स को ध्यान में रखते हुए करने के लिए उपयोग किया जाता है। डिजिटल असेसमेंट टाइपिंग टेस्ट परीक्षार्थियों को वैसा ही अनुभव देती है जैसा कि वो टाइपराइटिंग मशीन में अनुभव करते हैं। परीक्षार्थी ऊपर दिए गए बॉक्स में लिखे मास्टर टेक्स्ट को देखकर नीचे दिए गए खाली बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। अब हम इस वीडियो के द्वारा डिजिटल टाइपिंग टेस्ट के लॉगिन प्रोसेस को समझें। इस प्रक्रिया में दिए गए लॉगिन स्पेस में पहले से रोल नंबर होगा। कीबोर्ड या वर्चुअल कीबोर्ड की मदद से अपना पासवर्ड डालिए। चेक कर लें कि आपकी स्क्रीन पर कीबोर्ड लेआउट सिलेक्शन बार दिखाई दे रहा है। अगर नहीं तो परीक्षार्थी इनविजिलेटर को इसके बारे में जानकारी दें। कृपया ध्यान दें, आपका पहले से चुना हुआ कीबोर्ड लेआउट इंग्लिश यूएस है। अब अंग्रेजी भाषा में टाइपिंग के लेआउट को बदलने के लिए इंग्लिश कीबोर्ड सिलेक्शन पेन में क्लिक करें। यहाँ पर सभी मौजूद लेआउट दिखाई देंगे। इसमें से जो लेआउट चाहिए उसको लिस्ट में से चुन लें और इस प्रकार लेआउट का उपयोग कर सकते हैं। जबकि परीक्षार्थी अपने द्वारा भरे गए आवेदन पत्र के अनुसार अपने कीबोर्ड लेआउट पर टेस्ट दे सकते हैं। उसी तरह से हिंदी भाषा में टाइपिंग के लेआउट को बदलने के लिए कीबोर्ड सिलेक्शन पेन में जाकर हिंदी पर क्लिक करें। यहाँ पर सभी मौजूद लेआउट दिखाई देंगे। इसमें से जो लेआउट चाहिए उसको लिस्ट में से चुन लें।
अपने लॉगिन क्रेडेंशियल दर्ज करने के बाद कृपया जांच लें कि आपका चयनित keyboard layout keyboard layout selection bar में भी प्रदर्शित हो रहा है। फिर लॉग इन करने के लिए साइन इन पर क्लिक करें। अब आप प्रैक्टिस टेक्स्ट पर टाइपिंग कर सकते हैं, जिसके बाद आपको कुछ समय का विश्राम मिलेगा और उसके बाद आपका मेन टेस्ट शुरू होगा। टाइपिंग टेस्ट में आप मास्टर टेक्स्ट को ऊपर के बॉक्स में से देखकर खाली बॉक्स में टाइपिंग करेंगे। परीक्षार्थी अपना बचा हुआ परीक्षा का समय अपने कंप्यूटर पर देख सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर आप बैकस्पेस और एरो कीज का उपयोग टाइप किए गए टेक्स्ट को बदलने के लिए कर सकते हैं। टाइपिंग पूरा होने के बाद सबमिट पर क्लिक करें। कृपया ध्यान दें, सबमिट बटन परीक्षा का समय खत्म होने के बाद ही एक्टिवेट होगा। सभी सिस्टम से जुड़े फीचर्स हिंदी टाइपिंग टेस्ट में भी समान रहेंगे। इसी के साथ डिजिटल असेसमेंट टाइपिंग टेस्ट संपन्न हुआ। शुभकामनाएँ।